Hi everyone, welcome to my channel. So आज का video होने वाला है एक गाउन पर। सो, इस video में आप देखेंगे कि saree mese gown kaise क्रिएट करते हैं। सो video शुरू करते हैं।
सो, मैं यहाँ पर ये वाला MASURMANT ले रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग MASURMANT ले सकते हो। यहाँ पर मैंने जॉर्जेट की साड़ी ली हुई है और ये थ्री मीटर लाइनिंग लिया हुआ है। आप कोई भी साड़ी ले सकते हो। साड़ी में से मैंने पहले से ही फॉल एंड लेस निकाल दिया है। सो ये साड़ी कुछ इस तरह से है। इस वाली साड़ी में सिर्फ नीचे की ओर वर्क हुआ है और पूरी साड़ी प्लेन है। आप अपनी साड़ी में देखिए कि कौन से एरिया में कैसा वर्क हुआ है, उसके अकॉर्डिंग ही आप कट कीजिए। मैं यहाँ पर वर्क वाला पार्ट अलग कट करूँगी और प्लेन पार्ट अलग कट करूँगी। यहाँ पर मैंने अपर बॉडी के लिए लाइनिंग लिया हुआ है और उसमें पिन अप कर दिया है। सो मैं पहले लाइनिंग को कट करूँगी। आपका फैब्रिक फ्लोई है तो आप पहले लाइनिंग को कट कीजिए, उससे आपको मार्किंग करने में आसानी होगी। सो यहाँ पर मैं ले रही हूँ sholder. मेरा sholder है 14 इंच, उसका आधा आएगा 7 इंच और sholder से ही हम लेंगे Armhol 7 इंच पर और यहाँ से ही हम लेंगे बस्ट लाइन पर 10.5 इंच और वेस्ट लाइन पर आएगा 14 इंच और 1.5 इंच एक्स्ट्रा। अब हमें लाइन ड्रॉ करना है। ये एक्स्ट्रा वाले पॉइंट पर हम लाइन ड्रॉ करेंगे और ये वेस्ट एरिया पर इस तरह से लाइन ड्रॉ करनी है और ये हो गया हमारा बस्ट लाइन और ये हो गया हमारा Armhol, कुछ इस तरह से। अब लूँगी मैं राउंड MASURMANT। आपका राउंड MASURMANT जो भी हो उससे आप 4 से डिवाइड कीजिए। सो मेरा राउंड MASURMANT है बस्ट एरिया का 34 इंच, तो उसे 4 से डिवाइड करने पर आएगा 8.5 और वेस्ट लाइन है 30 इंच, उसे 4 से डिवाइड करने पर आएगा 7.5 इंच। अब लूँगी मैं गले की मार्किंग। सो मैं यहाँ पर boat neck ले रही हूँ, उसकी डीपनेस है 3.5 और उसकी विड्थ है 4.5। यहाँ पर एक बॉक्स ड्रॉ कर लेना है कुछ इस तरह से एंड then उसके बाद हमें अच्छे से कर्व देते हुए गले को ड्रॉ कर लेना है कुछ इस तरह से। उसके बाद मैं Armhol को ड्रॉ करूँगी अच्छे से कर्व देते हुए कुछ इस तरह से।
उसके बाद हमें ये मार्किंग को जोड़ देना है और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ते हुए लाइन ड्रॉ कर लेनी है कुछ इस तरह से। सो यहाँ पर मैंने पूरी मार्किंग डन कर ली है। अब मैं उसे कट कर लूँगी। इस वाले लाइनिंग को मैं मेन फैब्रिक पर रखकर कट कर दूँगी। यहाँ पर मेरी कटिंग डन हो चुकी है कुछ इस तरह से। सो मैंने मेन फैब्रिक को भी कट कर लिया है कुछ इस तरह से और नीचे की ओर लाइनिंग को रखा है, ऊपर की साइड मेन फैब्रिक रखकर पूरे में पिन अप कर दिया है और पूरे में सिलाई कर लूँगी। सो यहाँ पर मैंने दोनों पार्ट में सिलाई कर दी है कुछ इस तरह से। हम एक वाले पार्ट को पलटा के सीधा कर देंगे और एक को ऐसे ही रखेंगे कुछ इस तरह से। अब हमें सीधे पार्ट को उस वाले पार्ट के अंदर की ओर डालना है और शोल्डर तक लेके जाना है। इस वाले पार्ट को हमें कुछ इस तरह से फोल्ड कर देना है और ये सीधे वाले पार्ट को इस तरह से रख देना है और ये शोल्डर को पकड़ के हमें उस वाले शोल्डर तक लेके जाना है कुछ इस तरह से।
देनी है। सो मैंने दोनों शोल्डर में सिलाई कर दी है। अब उसे हमें पलटा के सीधा कर लेना है। ये वाली साइड और ये वाली साइड, दोनों साइड सीधी साइड होनी चाहिए आमने सामने। कुछ इस तरह से फोल्ड करना है और अंदर का फैब्रिक पकड़ के हमें खींच देना है। सो ये आप अपने आप सीधा हो जाएगा। दूसरी वाली साइड भी कुछ इस तरह से ही करना है। सो इस वाले मेथड से हमारी सिलाई कुछ इस तरह से क्लीन आएगी, नीचे की साइड भी और ऊपर की साइड भी। नीचे की साइड और ये है ऊपर की साइड। सो यहाँ पर मेरा अपर बॉडी पार्ट रेडी हो चुका है। आप चाहो तो यहाँ पर स्लीव अटैच कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर स्लीवलेस रख रही हूँ। यहाँ पर मैंने घेरे को भी कट कर लिया है। साड़ी के अकॉर्डिंग मैंने घेरे को कट किया हुआ है। वर्क वाला पार्ट अलग से और प्लेन पार्ट अलग से कट किया हुआ है। आप अपने साड़ी के डिज़ाइन के अकॉर्डिंग कट कर सकते हो। अब हमें यहाँ ऊपर की साइड गैदरिंग डालनी है दोनों पार्ट में। सो मैंने कुछ इस तरह से गैदरिंग डाल दी है दोनों पार्ट में और ये वाला पार्ट मैं यहाँ पर अटैच कर दूँगी और साइड में साइड फिटिंग कर लेनी है दोनों साइड।
और नीचे की तरफ आधा इंच मोड़ते हुए सिलाई कर देनी है। सो यहाँ पर sholder से 14 इंच पर मार्किंग करके मैंने पिनअप कर दिया है और घेरे को भी रेडी कर लिया है लाइनिंग के साथ। सो हमें इस घेरे को यहाँ पर रखना है कुछ इस तरह से वेस्ट लाइन पर और यहाँ पर सिलाई कर देनी है। ये घेरे को यहाँ पर हम अटैच कर देंगे। अटैच होने के बाद ये एक्स्ट्रा कपड़ा बचा हुआ है उसे टू फोल्ड करके हमें सिलाई कर देनी है कुछ इस तरह से। इससे आपके धागे वगैरह नहीं निकलेंगे। सो यहाँ पर ऑलमोस्ट कुर्ती रेडी हो चुकी है। ये कुछ इस तरह से दिख रही है। सिर्फ अब हमें साइड फिटिंग देनी है यहाँ पर दोनों साइड। सो ये है हमारी कुर्ती का फाइनल लुक। आपको ये मेरी video थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही हो तो please like, share and subscribe कर दीजिएगा। Thank you for watching.